निसम्लाइक माल रहीं पर सेकेंड येर मैथमेटिक चेप्टर नमबर वन हम स्टाट था हमारा फंक्शन्स एं लिमिट आज हम किछ फार्मोली डिस्कस करेंगे जो पेज नमबर आपके 24 पर है इंपोर्टन रिजल्ट रिमेंबर लिमिट एक्स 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 एक 1 by u of x minus 1 e 0 के बराबर है और limit x was positive negative infinity a over x is 0 where a is any real number हम सब रिखते हैं क्या है यह lecture 3rd फुर्स दुर्स दूर्स दूर्स दुप्ष्षण जिरो के बावबर देखें बेटा यह एक ही बात चल रही है देखें यही मैंने यहां लिखा लेकिन यहां मैंने अप्रोच इस नेगिटिव इंफिनिटी करती है तो हम क्या कर दिया है इसको हम नीचे जब लेके गए तो यह क्या हो गया ईरेस टो पावर माइनस एक्स एरेस अप्रोच इस एक्स एक्स आपने यह देखना है कि अगर यह पॉजिटिव इंफिनिटी है तो यह इंफिनिटी के बराबर है और एकिन नेगिटिव इंफिनिटी है तो यह ई ओफ एक्स जीरो के बराबर है थर्ड रिजर्ट इस limit x approaches to positive negative infinity a over x 0 where a is real number अब इसे देखें limit x approaches to positive infinity या negative infinity 2 of x 0 limit x approaches to negative infinity 4 by x 0 देखें एनी constant यह any real number है यह क्या है real number है ठीक होगे positive में हो negative में हो real number divided by x equals to क्या होगा zero होगा it's obvious next यहां एक example है वो हम दिस्केस करते हैं क्या हूआ है टूव अब यह हमारा फार्मना देखे किस से मैच कर रहा है लिमिट एन अप्रोच इस तो पॉजटिव इंफिनिटी वन प्लस वन भाइ एन और अवर एन रेस तो पावर अड इकोल स्टू इप इस इस से मैच कर रहा है तो इससे मैच करने के लिए क्या करेंगे लिमिट X approaches to positive infinity इसको हमने in terms of E में करना है और 1 प्लस 3 बाइ N है तो उपर क्या होना चाहिए? 3N होना चाहिए उपर क्या होना चाहिए बैटा? 3N अगर हम यह 3N यहां रखें 2 उपर जाएगा और 3 से multiply किया तो 3 से divide करना पड़ेगा पावर में यह लिमिट अंदर चले जाएगी अब इसमें देखें कि हमने करपड की है यहां 3N है तो यहां N by 3 होना चाहिए यहां 3N है यहां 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 N by 3 होना चाहिए तो यहां हम 3 हैं तो 3 यहां ले जाए N by 3 यहां आ जाएगा Limit X approaches to positive infinity 1 plus 3 by N N by 3 N 3 into 2 6 आ गया अब यह देखें मैच हो गया इससे ठीक हो गया तो यह E raise to power 6 answer आ गया Next question है Limit B part है X approaches to 0 1 plus X over 1 by X equals to E Formula हमारे पास है Limit X approaches to 0 यही फार्मूला है Sorry Question है 2H है तो यहार यह एक आशे प्रकल होना चाहिए तू से डिवाइड के 2 से multiply कीए तू से multiply किया एच अपरोच इस जीरो वन प्रस दू एच वन ओवर टू एच होल स्केर यह आपके पास ए आ गया देखिए इस फार्मर के रेफरेंस से यह आपके पास की रेस्ट आवर टू आंसर क्लियर नेक्स टास्क जो आपका है यह आपका टास्क है नेक्स आपकी रेगुलर क्लासेस कालिज में स्टार्ट हो गए हैं तो यह ओनलाइन लेक्चर आखरी था यह अपने थियूरी पढ़के आनी है तो हम डिसक्स करेंगे क्लास में अलाह आफ़ेस